तो गाइस ये देखिए हमने 43,500 की पुट में अपनी एंट्री को बना लिया है और जो हमारी एंट्री हुई है वो दो सौ तिरपन रुपये सत्तर पैसे के आसपास हुई है। और अभी का जो प्राइस चल रहा है वो 250 चल रहा है और हमारा ये जो प्रॉफिट चला गया था ये ऑप्शन 260 तक चला गया था। लेकिन हम लोग इसमें इंतज़ार करते हैं कि ये ऑप्शन हमारा लॉस में जाता है या फिर प्रॉफिट में जाता है हमारा ट्रेड। हम वेट करेंगे इसमें। और हमारा इसमें जो एसएल है दोस्तों वो थोड़े से बड़े हैं, लेकिन हम थोड़ा सा इसमें इंतज़ार करेंगे, इसीलिए हमने यहाँ पर एक लॉट लिया है। और दोस्तों जब भी आपका एसएल बड़ा हो वहाँ पे आपको क्वांटिटी छोटी रखनी है, इसी को हम पोजीशन साइजिंग कहते हैं। और अगर आपका स्टॉप लॉस छोटा हो तो वहाँ पर आपको जो जो क्वांटिटी है वो बढ़ा लेनी है ताकि जो लॉस है वो कम हो और जो प्रॉफिट हो वो बड़ा हो। देखिए जब भी स्टॉप लॉस बड़ा रहेगा आप क्वांटिटी को कम करेंगे तो आपका लॉस ऑटोमेटिक छोटा हो जाएगा, और जब भी क्वांटिटी छोटा रहेगा और अगर आप अपनी क्वांटिटी बढ़ाएंगे फिर भी आपका जो लॉस होगा वो छोटा रहेगा। तो आप इस तरह से अगर आप ट्रेड करते हैं तो आपको काफ़ी अच्छे टारगेट देखने को मिल सकते हैं और आप इसी को हम पोजीशन साइजिंग कहते हैं। मैंने बात बात में आपको पोजीशन साइजिंग बता दिया दोस्तों। तो इसी तरह की लर्निंग के लिए आप इस live trading video को देखिए, आपको काफ़ी ज़्यादा लर्निंग मिलेगा। और देखिए हमारा जो अभी का प्रॉफिट चल रहा है वो दो सौ अढ़ाई सौ चल रहा है। तो हम इसमें वेट करेंगे और देखते हैं कि हमारा कितना प्रॉफिट हो पाता है। मैंने ये यहाँ पर एंट्री क्यों लिया है तो देखिए जैसे ही मार्केट ओपन हुआ है मैंने 920 के आसपास इंटरेस्ट में एंट्री लिया है। हमारी जो 920 स्ट्रेटजी है उसी पे मैंने एंट्री लिया है। जैसे ही 5 मिनट का पहले कैंडल का क्रॉस किया वैसे ही मैंने एंट्री लिया है। और देखिए हमारा जो अभी का प्रॉफिट चल रहा है वो सिर्फ और सिर्फ फिर से ये ऑप्शन कॉस्ट टू कॉस्ट आ चुका है, लेकिन हम लोग वेट करेंगे और देखते हैं कि हमारा ये जो प्रॉफिट है वो कहाँ तक जाती है। हमारा जो पहला टारगेट है दोस्तों वो है 360 का, और अगर 360 हिट करता है तो हम लोग यहाँ पर वेट करेंगे और जो टारगेट हो जाएंगे वो 300 उसके नीचे हमारे अच्छे खासे टारगेट इसमें देखने को मिल सकते हैं अगर इसमें banknifty में फॉल आया तो। लेकिन हम लोग वेट करेंगे, अगर एसएल हिट होता है तो हम लोग एसएल को लेकर के निकल जाएंगे। दोस्तों अगर आपका एसएल हिट होता है तो आप वेट मत कीजिए, अगर आप एसएल के पास जा कर के वेट करते हैं वो सबसे बड़ी गलती आपकी होती है। तो आपको एसएल पर वेट नहीं करना है, आपको एसएल लेकर के निकल जाना है। इसीलिए आप एसएल पर ध्यान दीजिए। और अगर आपको एसएल पर डर लगता है काटने से तो आप सिस्टम में एसएल लगा दीजिए कैलकुलेट करके, वो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो देखिए यहाँ पर अभी का जो प्राइस चल रहा है वो 254, 253 चल रहा है, यानी कॉस्ट टू कॉस्ट चल रहा है। तो हम लोग इसमें वेट करेंगे और देखते हैं दोस्तों कि कहाँ तक जाती है। और मैं आपको एक बार banknifty का चार्ट दिखा देता हूँ ताकि आपको भी समझ में आए कि मैं इसमें एंट्री क्यों लिया। तो देखिए यहाँ पर जो फाइव मिनट का कैंडल बना, फर्स्ट फाइव मिनट का कैंडल, यहीं पर मैंने एंट्री को लिया है। जैसे ही ये सेकंड वाला कैंडल क्रॉस किया उसको, तो देखिए यहाँ पर हमारी एंट्री चल रही है और इसका जो सपोर्ट लेवल है वो ये वाला लेवल है 360 का। तो अगर ये ब्रेक होता है तो इसमें काफ़ी अच्छे हमें टारगेट देखने को मिल सकते हैं, जो कि यहाँ तक कि या 180 के आसपास मार्केट आ सकता है, यानी 43,180 के आसपास मार्केट आ सकता है अगर ये 360 का लेवल ब्रेक हुआ तो। तो हम इसमें वेट करेंगे और अगर 360 का लेवल ब्रेक होता है तब इसमें और क्वांटिटी ऐड करेंगे और देखते हैं कि हमारा मार्केट कहाँ तक जाती है। तो हम आ जाते हैं अपने ऑर्डर बुक में और ये देखिए हमारा जो अभी का प्रॉफिट चल रहा है वो आठ रुपये बारह रुपये ऐसे चल रहा है दोस्तों। तो हम वेट करेंगे और देखते हैं कि कहाँ तक जाती है हमारा प्राइस। तो देखिए दोस्तों हमारा जो अभी का प्रॉफिट चल रहा है वो एक सौ दो सौ रुपये के आसपास चल रहा है। और एक चीज़ मैं आपको और बताता हूँ, अब मैं यहाँ पर जो अपना एसएल है उसे मैं ट्रेल कर दिया हूँ। देखिए हमारा जो एसएल ट्रेलिंग है वो किस तरह से हमारा सिस्टम काम करता है एसएल ट्रेलिंग का। तो देखिए ये जो कैंडल बना, अभी का जो कैंडल बना ये वाला, ये एक डोजी टाइप का कैंडल है। तो अगर इस डोजी कैंडल के ऊपर अगर मार्केट निकलता है तो मैं वैसे ही जैसे ही निकलेगा वैसे ही मैं अपना जो एसएल है वो लेकर के निकल जाऊंगा। और अगर मार्केट इसके नीचे निकलता है तब तो हमारा बल्ले बल्ले है, हमारा टारगेट हिट होने के चांसेस हाई हो जाएंगे। तो यहाँ पर जैसे ही इसका हाई क्रॉस करेंगे करेगा वैसे ही मैं यहाँ पर एग्जिट हो जाऊंगा। और देखिए हमारा स्टॉप लॉस कितना छोटा हो गया। तो देखते हैं कि क्या होता है। अगर हमारा एसएल होगा तो हम एसएल लेकर के निकल जाएंगे, हम वेट नहीं करेंगे ज़्यादा देर और देखते हैं क्या होता है। तो देखिए लगभग हमारा जो प्रॉफिट है वो कॉस्ट टू कॉस्ट चल रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर एक लॉट और बढ़ा लेना चाहिए अगर हमारा जो एसएल है, क्योंकि हमारा एसएल छोटा हो चुका है अब, तो मैं यहाँ पर एक लॉट और बढ़ाने की कोशिश कर सकता हूँ। जब भी आपका एसएल छोटा हो तब आप वहाँ पर क्वांटिटी को अपनी बढ़ा सकते हैं और जब भी आपका एसएल बड़ा हो वहाँ पर आप अपनी क्वांटिटी को घटा सकते हैं। तो इस तरह से ट्रेड करके आप बहुत ही अच्छे तरीके से ट्रेडर बन सकते हैं दोस्तों। इसी को पोजीशन साइजिंग कहा जाता है। तो मैं यहाँ पर एक लॉट और बढ़ाने वाला हूँ 250 के प्राइस पर। तो देखते हैं हमारा 250 प्राइस आ पाता है या फिर नहीं आ पाता है। वैसे मैं 253 ही लगा देता हूँ, मैं उतना ज़्यादा हमारा इसमें बड़ा स्टॉप लॉस नहीं है कि एक दो रुपये में हमारा कुछ हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुका है ये देखिए, और हमारा जो प्राइस आ चुका है वो 253.35 आ चुका है हमारा बाइंग प्राइस। तो हम यहाँ पर वेट करेंगे और अभी का जो प्राइस चल रहा है वो 254, 250, 250 चल रहा है। तो हम यहाँ पर वेट करने वाले हैं। अगर ये डोजी के ऊपर निकलता है तो मैं यहाँ पर एग्जिट कर जाऊँगा, मैं बिल्कुल भी वेट नहीं करूँगा। जो भी हमारा लॉस होगा उसे लेकर के मैं निकल जाऊँगा, चाहे वो मुझे कितने ज़्यादा बड़ा लॉस नहीं होगा मुझे पता है, या फिर 1000 का आसपास का लॉस होगा। तो हम यहाँ पर वेट करते हैं। तो देखिए हमारा जो मार्केट है वो एसएल की ओर बढ़ रहा है और हमारा जो देखिए हमारा एसएल हिट हो चुका है। तो मैं यहाँ पर एग्जिट कर देता हूँ और एग्जिट देखिए हमारा अभी ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हुआ है। मैं यहाँ पर एग्जिट कर देता हूँ। कॉस्ट टू कॉस्ट हमारा जो देखिए, इसीलिए कहता हूँ दोस्तों आपको कि आप जो एसएल है उसे सिस्टम में लगा कर रखिए ताकि आपका लॉस बड़ा ना हो। और देखिए हमारा यहाँ पर 1600 का लॉस बुक हो चुका है दोस्तों। जब से हमने जो ये स्टार्ट किया है ऑप्शन ट्रेडिंग लाइव का, जब से हमारा अभी जो लॉस हुआ है वो इतना बड़ा लॉस हुआ है, हमने कभी भी इतना बड़ा लॉस नहीं लिया है दोस्तों। लेकिन अब इस लॉस को हम लोग कवर करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी तो मार्केट में नौ बजकर के तैंतीस मिनट ही हुआ है, अभी कुछ भी नहीं हुआ है, तो हमारा जो 1600 का लॉस है वो कोई दिक्कत नहीं है। और हम एक दिन में लगभग दो से तीन दो से तीन हज़ार का लॉस ले सकते हैं, तो हमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो हम यहाँ पर अब नेक्स्ट ट्रेड लेते हैं तो आपको मिलते हैं। तो गाइस ये देखिए हमने 43,600 की कॉल में अभी अभी जो पोजीशन है वो बना ली है 310 के प्राइस पॉइंट पर। और अभी का जो हमारा जो प्राइस चल रहा है वो तीन सौ, दो सौ निन्यानवे, दो सौ अंठानवे चल रहा है। और हमने एक क्रूड ऑयल में ट्रेड लिया था, ये देखिए, जिसमें कि हमारा 450 रुपीज़ का इसमें लॉस हो गया। तो हम यहाँ पर वेट करेंगे और देखते हैं कि इस ट्रेड में क्या होता है। दोस्तों हमारे दो ट्रेड में लॉस लग चुके हैं, तो अगर इस ट्रेड में भी लॉस लगता है तो हम आगे वाला अब ट्रेड नहीं करने वाले हैं और आज का डे हमारा लॉस में क्लोज हो जाएगा। तो देखते हैं कि इस ट्रेड में हमारा क्या होता है। और अगर ये 290, 295 के आसपास आता है तो हम इसमें एक लॉट और ऐड करेंगे। और हमारा जो एसएल है दोस्तों वो है इसमें 43,650 का। तो गाइस ये देखिए अभी जो प्राइस चल रहा है वो 295 के आसपास आ चुका था। तो हम यहाँ पर लॉट को ऐड करेंगे ताकि जो हमारा है वो थोड़ा सा ये हो जाए, क्या बोलते हैं इसको, एवरेजिंग हो जाए। और यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि ऊपर जाने के चांसेस हैं, तो मैं यहाँ पर 290 के प्राइस पर एक लॉट और बाय कर लूँगा और हम ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे इसमें, इसीलिए मैं यहाँ पर 290 के प्राइस पर एक लॉट और बाई के लिए लगा देता हूँ। अभी 296 चला गया, अभी 290 प्राइस आया था दोस्तों। और अगर हमारा 290 के प्राइस पर बाई हो जाता तो हमारा जो एवरेजिंग प्राइस हो जाता वो 300 हो जाता और अभी हम लोग प्रॉफिट में चल रहे होते। तो देखते हैं अगर ये 290 फिर से जाता है तब ठीक है, अगर नहीं जाता है तो हम एक ही लॉट से काम चलाएंगे। तो ये देखिए टू टू नाइन्टी एट, two ninety six ऐसे आ चुका है प्राइस। अगर 290 जाता है तब अच्छी बात है, हमारा एक लॉट और एग्जीक्यूट हो जाएगा। और हम ये देखिए हमारा एक लॉट और एग्जीक्यूट हो चुका है और अभी हमारा जो लॉस चल रहा है वो 600 का लॉस चल रहा है। 285 आ गया, 286 आ गया। और अगर इसमें हमारा एसएल हिट होता है तो आज का जो दिन है वो हमारा रेड में क्लोज होगा, 3000 के आसपास से ज़्यादा हमारा लॉस हो जाएगा और हम आज के दिन अब कोई ट्रेड नहीं करने वाले हैं। तो देखते हैं क्या होता है इस ट्रेड में और हम लोग वेट करते हैं। 280, 280 आ गया और हमारा जो एसएल है वो हम कहाँ लगाएंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। तो हमारा जो एसएल है वो हमारे एसएल के आसपास आ चुका है ये प्राइस अब। तो 270 के आसपास मैं यहाँ पर एसएल को इसमें प्लेस करूँगा और मैं इसमें एग्जिट हो जाऊँगा 270 के प्राइस पॉइंट पर। तो देखता हूँ हमारा एसएल हिट होता है या फिर नहीं होता है, यानी कि हमारा जो पाँच सौ रुपये का और लॉस लगेगा इसमें। तो हम यहाँ पर 270 के प्राइस पर स्टॉप लॉस को प्लेस कर देते हैं। तो ये देखिए हमारा 270 है और जैसे कि हमने पिछले वीडियो में देखा हमारा स्टॉप लॉस था, लेकिन वहाँ पर क्या हुआ, हमने सिस्टम में एसएल नहीं लगाया था, जिसकी वजह से हमारा जो लॉस हो था वो थोड़ा सा बढ़ गया। तो हम वो गलती अब हम यहाँ पर नहीं करने वाले हैं। हम यहाँ पर सिस्टम में एसएल लगा देंगे और हमारा जो एवरेजिंग प्राइस आ चुका है वो 300 आ चुका है। तो अगर अब ये 300 जाता है तो हमारा उसके बाद हमारा प्रॉफिट दिखने लगेगा। तो यहाँ पर मैं वेट करूँगा और देखिए अभी का जो प्राइस फिर से आ चुका है 290 के आसपास आ चुका है। तो हम यहाँ पर वेट करेंगे। हमने 270 का एसएल लगा दिया दोस्तों सिस्टम में। अगर 270 का एसएल हिट होता है तो हमें कोई बात नहीं है और आज हम ट्रेडिंग नहीं करने वाले हैं और आज का जो डे होगा हमारा लॉस में क्लोज हो जाएगा, तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम लॉस में क्लोज कर लेंगे। हमने पिछले वीक सिर्फ और सिर्फ प्रॉफिट किया था, हमने एक दिन भी लॉस में क्लोज नहीं किया था। तो अगर एक दिन हमारा फर्स्ट डे इस वीक का लॉस में अगर क्लोज होता है तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम लॉस में क्लोज करने के लिए तैयार हैं। तो ये देखिए अभी का जो प्राइस आ चुका है 293, 291 आ चुका है। और अगर ये अब 300 जाता है तो हमारा जो ट्रेड है वो प्रॉफिट में जाने लगेगा 300 के ऊपर जाते ही, क्योंकि हमारा जो एवरेजिंग बाइंग प्राइस आ चुका है वो 300 आ चुका है। तो हम देखते हैं कि इस ट्रेड में हमारा प्रॉफिट होता है या फिर हमारा एसएल हिट होता है। अगर 30 पॉइंट का एसएल हिट होता है तो हमें इसमें 1400 का लॉस लगने वाला है, तो हम 1400 के लॉस लेकर के इसमें एग्जिट हो जाएंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी का जो प्राइस 295, 294 आ चुका है और अभी जो प्राइस 290 आ चुका है। तो हम इसमें वेट करेंगे एसएल के हिट होने तक। अगर टारगेट के आसपास जाता है तो हम लोग टारगेट हिट होने तक वेट करेंगे और अगर एसएल के हिट होने तक जाता है तो हम लोग एसएल के हिट होने तक वेट करेंगे। हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमें एसएल को एक्सेप्ट करना चाहिए। अगर आप एसएल को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो आपका एक दिन बहुत ही बड़ा लॉस हो सकता है। तो ये देखिए अभी जो प्राइस आ चुका है 283 आ चुका है, 281 आ चुका है और अभी जो हमारा लॉस चल रहा है वो 700 और टोटल जो लॉस चल रहा है वो थ्री हंड्रेड थ्री के के आसपास चल रहा है। तो हम इसमें थोड़ा सा वेट करेंगे और अगर इसका एसएल हिट होता है तो हमारा जो लॉस हो जाएगा वो टोटल लॉस हो जाएगा thirty five thousand, thirty five hundred का हो जाएगा, यानी पैंतीस सौ रुपये का लॉस हो जाएगा।
तो अगर एसएल नहीं हिट होता है तब इसमें हमें अच्छे खासे प्रॉफिट भी हो सकते हैं, और अगर एसएल हिट होगा तो हमें इसमें थोड़ा सा बड़ा लॉस देखने को मिल सकता है। तो हम इसमें वेट करेंगे। अभी 270 पर हमारा ये देखिए एसएल लगा हुआ है और अभी 292 प्राइस चल रहा है, और अभी का जो लॉस है वो 300 400 के आसपास चल रहा है। तो हम इसमें वेट करेंगे और अभी जो प्राइस आ चुका है वो फिर से 292, 294 ऐसे करके चल रहा है। तो हम इसमें वेट करते हैं और मिलते हैं आपको इसका टारगेट या फिर एसएल हिट होने के बाद। और दोस्तों अगर आपको share market से पैसा कमाना है, जो कि मैं हर वीडियो में बोलता हूं, तो आपको साइकोलॉजी पर कंट्रोल रखना पड़ेगा, आपको एसएल के साथ बैठना पड़ेगा। जैसा कि आपने देखा दोस्तों कि जो हमारा जो प्राइस है 278 से रिटर्न हुआ है और हमने हमारा जो एसएल है वो 270 है, तो सिर्फ 8 पॉइंट से हमारा एसएल बचा है। तो इस तरह से अगर आप ट्रेड करते हैं, लॉजिक के साथ ट्रेड करते हैं, तो आपका एसएल हिट होगा, लेकिन वो जो एसएल हिट होगा वो लॉजिकल एसएल हिट होगा और वो अच्छा रहेगा। लेकिन अगर आप बिना सिस्टम के, बिना कुछ रूल के ट्रेड करते हैं तो आपका एसएल हिट होगा, लेकिन उसमें आपको ज़्यादा बड़े लॉस होंगे। तो यहाँ पर देखिए फिर से 285, 284 प्राइस आ चुका है, तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर हमारा एसएल हिट होता है तो हम यहाँ पर एग्जिट हो जाएंगे। और देखिए यहाँ पर जो है, ये यहाँ पर एक डोजी कैंडल बना है। मैं आपको यहाँ पर banknifty का चार्ट ओपन करके दिखाता हूँ 5 मिनट के टाइम फ्रेम पर। तो ये देखिए हमने क्या हुआ, हमारा ये वाला जो लेवल है ये जैसे ही ब्रेकआउट हुआ है ये वाला लेवल, वैसे ही हमने यहाँ पर कॉल की पोजीशन बनाई है। और देखिए यहाँ पर हमारा जो डोजी कैंडल बना है, इसके अब ये डोजी के नीचे निकल चुका है मार्केट, तो हमें चांसेस हाई हैं कि हमारा जो मार्केट है वो अब नीचे जाए और हमारा जो लॉस है अभी जो एसएल नहीं हिट हुआ है, लेकिन अगर ये डोजी के नीचे सस्टेन करता है कुछ टाइम तो हमारा जो एसएल हिट होने के चांसेस हाई हो जाएंगे और टारगेट हिट होने के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे। तो देखिए जब भी डोजी के नीचे आ रहा है तो यहाँ पर बाइंग आ रही है, तो देखते हैं क्या होता है। अगर ये डोजी के ऊपर निकलता है तब इसमें एक अच्छी खासी बाइंग भी देखने को मिल सकती है। तो देखिए अभी का जो प्राइस आ चुका है, हम ऑर्डर बुक में आ लेते हैं और अभी का जो प्राइस आ चुका है 293, 294 आ चुका है। अभी हमारा एसएल हिट नहीं हुआ है, तो यहाँ पर हम वेट करेंगे और देखते हैं कि हमारा क्या होता है। और अगर हम एचडीएफसी को देखें, मैं यहाँ पर देख रहा हूँ मैं अपने स्क्रीन पर, तो एचडीएफसी काफ़ी ज़्यादा बुलिश है, ये भी ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। और अगर हम आईसीआईसी को देखें तो ये एक रेजिस्टेंस लेवल पर है। अगर ये एक रेजिस्टेंस लेवल का ब्रेकआउट करता है नौ सौ तैंतीस रुपये के लेवल को, अगर अभी ये नौ सौ इकतीस रुपये के लेवल के आसपास है, और अगर ये नौ सौ तैंतीस रुपये के लेवल को ब्रेक करता है नौ सौ तैंतीस, नौ सौ चौंतीस रुपये के, तब इसमें हमारा जो ट्रेड है वो ऑटोमेटिक प्रॉफिट में चला जाएगा। और ये देखिए हमारा प्रॉफिट में आ चुका है, 300 के प्राइस पॉइंट पर आ चुका है फिर से। और अगर हम एक्सिस बैंक को देखें तो ये थोड़ा सा कंटिन्यू बीरिश नज़र आ रहा है। और अगर हम कोटक महिंद्रा बैंक को देखें तो ये भी ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है डबल बॉटम बना करके। और अगर हम एस बी I N को देखें तो ये भी ऊपर जा करके एक रिट्रेसमेंट लेकर के ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। और banknifty जो है वो डोजी के ऊपर निकल चुका है, मैं आपको दिखा देता हूँ। और अभी का जो हमारा प्रॉफिट चल रहा है वो 500 के आसपास चल रहा था। ये देखिए डोजी के ऊपर निकल चुका है और हम लोग ऑर्डर में आकर के आपको प्रॉफिट दिखाते हैं तो हमारा जो प्रॉफिट है वो 500 600 चल रहा है। तो हम यहाँ पर वेट करेंगे। हमारा जो टारगेट है दोस्तों, इसमें पहला टारगेट हो हमारा 43,790 का है। तो हम वहाँ पर एक लॉट अपनी एग्जिट करेंगे और एक लॉट को वेट करेंगे ताकि हमें अच्छा खासा प्रॉफिट हो, उसमें हम एसएल को ट्रेल करेंगे। इसका जो banknifty का जो रजिस्टेंस है दोस्तों, हमने एक दिन फ्राइडे को जो ट्रेड किया था वो पुट साइड का जो ट्रेड लिया था वो 790 के आसपास लिया था, क्योंकि 790 का जो एक बहुत ही अच्छा रजिस्टेंस है तो आज भी वो रजिस्टेंस वर्क कर सकता है। लेकिन अगर ये यहाँ पर सस्टेन करता है और उसके बाद अगर 790 के लेवल को ब्रेक करता है तब इसमें जो है वो उतना अच्छा रेजिस्टेंस वर्क नहीं करेगा। लेकिन उस दिन बहुत ही अच्छा रेजिस्टेंस वर्क किया था और हमने वहीं से पुट लिया था और हमारा जो प्रॉफिट था उस दिन काफ़ी बड़ा बना था और जो मार्केट था वहाँ से 300-400 पॉइंट नीचे आया था, एकदम बिल्कुल शार्प फॉल आया था वहाँ से 300-400 पॉइंट, तो उसमें हमारे अच्छे खासे प्रॉफिट बन चुके थे। और अभी जो हमारा प्रॉफिट चल रहा है वो 500 और टोटल जो हमारा 1600 का लॉस चल रहा है। तो ये देखिए अभी 500 600 का प्रॉफिट चल रहा है। तो हमारा टारगेट मैंने वही बताया 43,790 वहाँ पर जाता है। हम अपनी एक लॉट को एग्जिट करेंगे और एक लॉट को कंटिन्यू रखेंगे, देखते हैं कि क्या होता है, हमारा पहला टारगेट हिट होता है या फिर नहीं होता है। अगर नहीं होगा तो हम एसएल लेंगे, अगर हो जाएगा तो हम अपना टारगेट लेंगे। That's it. अगर इस पर अगर आप स्ट्रिक्ट रहते हैं कि या तो एसएल या तो टारगेट या फिर हम कोई दिखता है बीरिश पैटर्न दिखता है हमें banknifty में, तभी मैं इसमें एग्जिट करूंगा। ऐसे मैं बिना टारगेट या फिर एसएल के एग्जिट करने वाला हूं नहीं। तो ये देखिए अभी का जो प्राइस आ चुका है वो 310 आ चुका है। और एच डी एफ सी को देखिए, अगर आप कंपोनेंट को देखते रहते हैं तो आपको काफ़ी अच्छा ए, मिल सकता है, काफ़ी अच्छा आप एक एनालिसिस कर सकते हैं। banknifty के कंपोनेंट को देखते रहना चाहिए जैसे कि एचडीएफसी हो गया, आईसीआईसी बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, कोटक महिंद्रा बैंक हो गया, ये सबको आपको देखते रहना है कि ये सब जो बैंक है वो क्या कर रहा है। अगर ये सब बैंक अच्छा करेगा तो हमारा banknifty ऊपर जाएगा और अगर ये सब बैंक अच्छा नहीं कर रहे होंगे तो ये ऊपर नहीं जाएगा। तो देखिए हमारा जो एचडीएफसी है वो काफ़ी अच्छा कर रहा है, काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर रहा है, ये नीचे के लेवल से काफ़ी अच्छा ऊपर गया है। और अगर हम आईसीआईसी बैंक को देखें तो ये एक रेजिस्टेंस लेवल पर रुका हुआ है, जैसा कि हमने आपको बताया कि इसका नौ सौ तैंतीस रुपये का रेजिस्टेंस है। और एक्सिस बैंक को देखें तो ये थोड़ा सा नीचे आने की कोशिश कर रहा है। और कोटक महिंद्रा बैंक को देखें तो ये भी एक साइडवेज जोन में है। तो हमारा banknifty के ऊपर जाने के चांसेस जो हैं वो थोड़े से कम हो जाते हैं। लेकिन ये डोजी जो बना था मैंने आपको दिखाया था banknifty में, देखिए मैं आपको फिर से एक बार चार्ट पर लेकर चलता हूं। तो ये देखिए ये जो डोजी बना था, ये वाला डोजी, इस डोजी के ऊपर जो हमारा कैंडल क्लोज कर दिया, तो देखते हैं हमारा अगर banknifty बुलिश होता है तो हमें काफ़ी अच्छे प्रॉफिट देखने को मिल सकते हैं। मैं ऑर्डर में आ जाता हूं और अभी जो हमारा लॉस चल रहा है वो दो सौ अढ़ाई सौ का लॉस चल रहा है। हमारा जो प्रॉफिट चला गया था दोस्तों वो सिक्स हंड्रेड सेवन हंड्रेड के आसपास चला गया था। तो हम इतने छोटे प्रॉफिट लेकर के नहीं निकलने वाले हैं, क्योंकि देखिए हमारा जो लॉस हमने लिया है वो सोलह सौ का लिया है। ये देखिए हमने एक ट्रेड में जब सोलह सौ का लॉस लिया है तो आपको जो प्रॉफिट रखना है वो बड़ा रखना है और आपको जो लॉस रखना है उससे छोटा रखना है। तो इस तरह से अगर आप ट्रेड करते हैं तभी आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं। तो देखिए अगर हमारा यहाँ पर एसएल हिट होता है तो हम एसएल लेंगे और अगर हमारा टारगेट हिट होता है तब हम यहाँ पर टारगेट लेंगे। हमें कोई दिक्कत नहीं है एसएल लेने में और हमें टारगेट लेने में भी कोई दिक्कत नहीं है। तो देखते हैं कि क्या होता है और बने रहिए live trading video में और सीखिए, साइकोलॉजी को समझिए कि लाइव ट्रेडिंग में साइकोलॉजी किस तरह की रखनी होती है। अगर लाइव ट्रेड अगर आपको साइकोलॉजी पर कंट्रोल रखना आ गया तब आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर ज़रूर बन जाएंगे। तो ये देखिए हमारा जो अभी प्राइस आ चुका है फिर से टू एट्टी एट आ चुका है, टू नाइन्टी आ चुका है। तो इस तरह से अप एंड डाउन्स दिखाएंगे मार्केट, उसके बाद उसको ऊपर जाना है या नीचे जाना है वो डिसाइड करेगा। तो उसी अप एंड डाउन्स को जो इंसान झेल लिया वो एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन जाता है और जो इंसान इस अप एंड डाउन्स को नहीं झेल पाता है वो एक लूजर ट्रेडर ट्रेडर बन जाता है। तो इसी अप एंड डाउन्स को आपको समझना है, देखना है, सीखना है कि मार्केट ऐसा क्यों कर रही है। तो आपको इसी तरह से समझना है। इस, इसी को हम साइकोलॉजी कहते हैं दोस्तों। आपको साइकोलॉजी पर कंट्रोल रखना है। देखिए टू एटी एट के प्राइस से मार्केट फिर से थ्री हंड्रेड के प्राइस पर आ गया। तो इस तरह से आप अपनी साइकोलॉजी को अगर बनाते हैं, करते हैं, तभी आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनेंगे। तो अभी जो हमारा कॉस्ट टू कॉस्ट चल रहा है तो हम इसमें वेट करेंगे 790 के टारगेट के लिए। तो देखिए यहाँ पर फिर से हमारा प्रॉफिट 300 400 के आसपास आ चुका है और हमारा जो ऑप्शन का प्राइस 305 310 आ चुका है। तो हम इसमें वेट करेंगे और हम अपने टारगेट तक वेट करेंगे। मैं आपको फिर से बार बार बोल रहा हूँ, अगर हम एग्जिट भी करेंगे तो इसमें सिर्फ और सिर्फ एक लॉट एग्जिट करेंगे और हम अपना जो लॉस है उसे कम करने की कोशिश करेंगे और बाकी एक लॉट को मैं यहाँ पर कंटिन्यू रखूँगा जब तक कि मार्केट यहाँ से ऊपर या नीचे का ट्रेंड क्लियर नहीं करता है। जब तक मैं एक लॉट को होल्ड रखूँगा, या तो मेरा एसएल हिट कर दे साइडवेज होकर के, तभी मैं इसमें एग्जिट करूँगा। ऐसे में देखिए हमारा जो प्रॉफिट है वो फिर से 40 60 आ चुका है। लेकिन हाँ, आपको ज़्यादा भी ओवर कॉन्फिडेंस नहीं होना है। अगर मार्केट में यहाँ पर दिख रहा है कि मार्केट नीचे जाने वाली है तब आपको वहाँ पर एग्जिट कर देना है। तो देखिए जैसा कि यहाँ पर मुझे दिख रहा है कि ये एक एम पैटर्न बन सकता है, लेकिन एम पैटर्न बनने के लिए इसे जो टॉप है वहाँ से एक रेड कैंडल या फिर कोई बीरिश कैंडल हमें दिखना चाहिए, तभी हम वहाँ पर एग्जिट करेंगे। देखिए मैं आपको दिखाता हूँ banknifty के चार्ट को कि कैसे मैं बोल रहा हूँ कि वहाँ पर एम पैटर्न बन सकता है। तो वहाँ पर एम पैटर्न बनने के लिए मुझे कुछ दिखना चाहिए। ये देखिए ऊपर गया नीचे आया। मैं आपको पेंसिल लेकर के समझाता हूँ, मैं किधर गया इसका पेंसिल, ये एंजल वन का है तो मुझे यहाँ पर ये है, हाँ ये बरस है। तो देखिए यहाँ पर कुछ ऊपर गया, ऐसे आ सकता है नीचे, लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कोई रेड कैंडल तो बनना चाहिए तभी तो हम यहाँ पर एग्जिट करेंगे। ऐसे कैसे हम एग्जिट कर जाएंगे? तो जब तक आपको कोई दिखता नहीं है, बीरिश साइन नहीं दिखता है, तब तक आपको एग्जिट नहीं करना है। मैं यहाँ पर ड्राइंग्स को रिमूव कर लेता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पर, तो यहाँ पर अगर कुछ दिखता है मुझे बीरिशनेस तो अब तभी मैं यहाँ पर एग्जिट करने वाला हूँ, ऐसे मैं एग्जिट नहीं करने वाला हूँ। तो मैं यहाँ पर ये देखिए मैं ऑर्डर बुक में आ जाता हूँ और हमारा जो अभी का जो प्राइस आ चुका है वो 294, 293 आ चुका है। और अगर ये 270 का जो हमारा एसएल है वो अभी भी प्लेस है, अगर 270 जाता है तो हमारा एसएल ऑटोमेटिक हिट हो जाएगा। तो देखते हैं कि क्या होता है। और अगर आपको प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनना है तो आपको इसी तरह की साइकोलॉजी रखना पड़ेगा कि आपको एग्जिट नहीं करना है ट्रेड से। आपको जब तक वहाँ पर साइन ना दिखे कि यहाँ पर बीरिश नज़र आ रहा है मुझे, तब तक आपको एग्जिट नहीं करना है, नहीं तो आप एक कभी भी प्रॉफिटेबल ट्रेडर नहीं बन सकते हैं। यहाँ पर मुझे लग रहा है एच डी एफ सी अभी काफ़ी ज़्यादा ऊपर जाने वाला है। तो एच डी एफ सी अपने लाइफ टाइम हाई क्यों निकल चुका है, मैं एक बार देख लेता हूँ, मैं थोड़ा सा देख लेता हूँ। लाइफ टाइम हाई की ओर जाने की कोशिश कर रहा है। ये काफ़ी अच्छा एक आज जो ब्रेकआउट दिया है काफ़ी अच्छा एक लेवल का ब्रेकआउट दिया है। तो अगर इस ब्रेकआउट के ऊपर सस्टेन कर लेता है आज के दिन तो काफ़ी अच्छा हमें इसमें मूव देखने को मिल सकता है एचडीएफसी में। और अगर एचडीएफसी में मूव आएगा इसका मतलब है कि हमारा जो banknifty है उसमें भी मूव आएगा। और सिर्फ और सिर्फ एचडीएफसी की वजह से banknifty जो है ऊपर सस्टेन कर रहा है, नहीं तो सारे जो बैंक है आईसीआईसीआई बैंक, एक्सिस बैंक, ये सारे बैंक थोड़े से बीरिश नज़र आ रहे हैं मुझे, लेकिन जो एचडीएफसी है वो सिर्फ बहुत ही ज़्यादा बुलिश है। इसकी वजह से जो है एसबीआईएन देखिए डबल टॉप बना दिया है। तो सिर्फ और सिर्फ एचडीएफसी की वजह से जो हमारा banknifty है वो ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है दोस्तों। तो इसीलिए आपको मैं बोलता हूँ कि आपको कंपोनेंट पर काफ़ी ज़्यादा ध्यान रखना है, तभी आप एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर बन सकते हैं। तो सिर्फ एचडीएफसी बैंक की वजह से तो मार्केट ऊपर जा नहीं सकता है। तो यहाँ पर अगर आप एग्जिट भी कर देते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, लेकिन मैं थोड़ा सा वेट करूँगा क्योंकि एचडीएफसी में मुझे दिख रहा है कि ये काफ़ी ज़्यादा ऊपर जाने के चांसेस हाई हैं। इसमें जो मैं टारगेट अगर मैं देखूं वन आवर के टाइम फ्रेम पर, मैं यहाँ पर देख रहा हूँ स्क्रीन पर मैं अपने, तो इसमें काफ़ी अच्छे टारगेट नज़र आ रहे हैं मुझे। वन आवर के टाइम फ्रेम पर देखें तो यहाँ पर जो टारगेट नज़र आ रहा है वो यहाँ पर ये वाले लेवल सोलह सौ चौंसठ रुपये के आसपास आ रहा है। तो अगर बैंक जो अभी जो एचडीएफसी है सोलह सौ पचास इक्यावन बावन रुपये के आसपास है, तो अगर ये सोलह सौ चौंसठ रुपये के आसपास जाता है तो हमारा banknifty में भी टारगेट हिट होने के चांसेस हाई हो जाएंगे। लेकिन अगर ये जाएगा तब, अगर नहीं जाएगा तो हमारा एसएल हिट होने के चांसेस हाई हो जाएंगे। तो देखिए देखते हैं क्या होता है। मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर मुझे एग्जिट कर जाना चाहिए, लेकिन मैं थोड़ा सा वेट करूँगा, इंतज़ार करूँगा मैं अपने टारगेट का। अगर एचडीएफसी बैंक बुलिश होता है तो हमारा टारगेट हिट होने के चांसेस हाई हो जाते हैं। और जो सारा बैंक है बस वो थोड़ा सा आईसीआईसीआई बैंक निकल जाए ना 933 के ऊपर, तो हमारा जो banknifty है वो उड़ेगा। उड़ेगा मतलब कि बहुत ज़्यादा तेज़ी से ऊपर जाएगा। ये देखिए अभी तीन सौ चौदह पंद्रह आ चुका है और हमारा जो प्रॉफिट है वो सात सौ आठ सौ रुपये के आसपास आ चुका है। तो हमारे जो टारगेट है वो सेवन नाइन्टी का है, सेवन एट्टी का है। अभी जो प्राइस है वो seven forty two, seven forty two, हाँ, forty three thousand seven forty two आ चुका है, seven forty three, seven forty five, और अभी का जो प्राइस आ चुका है three hundred fourteen, three hundred fifteen आ चुका है। तो हम यहाँ पर वेट करेंगे और हमारा जो अभी का प्राइस चल गया था वो थ्री ट्वेंटी चल गया था। तो यहाँ पर देखिए forty three thousand thirty eight आ चुका है फिर से banknifty. और एचडीएफसी जो है वो ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है दोस्तों। मैं बार बार बोल रहा हूँ, सिर्फ एचडीएफसी बैंक की वजह से हमारा banknifty ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। और एक एक्सिस बैंक है जो नीचे के लेवल से इसमें बाइंग आ रही है। और अगर हम कोटक महिंद्रा बैंक को देखें तो ये साइडवेज जोन से बाहर निकल रहा है। इसका मतलब है कि हमारा जो banknifty है वो ऊपर जाने की कोशिश कर सकता है, हमारा टारगेट हिट होने के चांसेस हाई हो सकते हैं।
एच डी एफ सी काफ़ी ज़्यादा बुलिश है, इसीलिए मैं इस ट्रेड में बना हुआ हूँ। और अगर एच डी एफ सी पलटता है तो भी मैं तभी मैं यहाँ पर एग्जिट हो जाऊँगा इस ट्रेड से। लेकिन एच डी एफ सी अभी काफ़ी ज़्यादा बुलिश है और अभी जो प्राइस चल रहा है वो थ्री फोर ट्वेल्व थ्री नाइन चल रहा है। तो हम यहाँ पर वेट करेंगे, फाइव हंड्रेड सिक्स हंड्रेड का प्रॉफिट चल रहा है, तो हम यहाँ पर थोड़ा सा और वेट करेंगे। हम अपने टारगेट तक, अगर ये 40 पॉइंट का अगर और टारगेट हिट करता है तो हमें काफ़ी अच्छे यहाँ पर प्रॉफिट हो जाएंगे दोस्तों। इसीलिए मैं यहाँ पर रुका हुआ हूँ। हमारा जो लॉस है वो कवर भी हो सकते हैं अगर ये टारगेट हिट करता है तो। और अगर ये हिट करने के बाद और ऊपर निकलता है तो इसका ऊपर का जो टारगेट है वो सेकंड टारगेट हमारा 840 का है, मतलब 43,840। और ये देखिए अभी प्राइस जो आ चुका है 280, 2, 2, 300, 220, 222 आ चुका है। तो हम यहाँ पर थोड़ा सा वेट करेंगे और हमारा जो टारगेट जो था वो डे हाई तो इसने हिट कर दिया है, और अगर ये डे हाई के ऊपर निकलता है तो इसमें काफ़ी अच्छे टारगेट हमें देखने को मिल सकते हैं। 760 के आसपास आ चुका है प्राइस और 790 का हम लोग वेट कर रहे हैं, तो यहाँ पर 60 पॉइंट का और हमारे टारगेट देखने को मिल सकते हैं। और जो अभी का जो प्राइस चल गया था वो 328 चल गया था, लेकिन ये फिर से नीचे आ चुका है 312 पर। तो यहाँ पर अगर मार्केट यहाँ से रेजिस्टेंस लेता है तो मैं यहाँ पर एग्जिट कर जाऊँगा कॉस्ट टू कॉस्ट का एसएल लगा करके। और अगर हम एक्सिस बैंक को देखें तो ये भी ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। कोटक महिंद्रा बैंक को देखें तो ये भी ऊपर अपना डे हाई जो फर्स्ट 15 मिनट का रेंज है उसे निकाल रहा है कोटक महिंद्रा बैंक। तो अगर इसे निकालता है तो इसमें banknifty में काफ़ी अच्छा मूव आ सकता है। बस एक एसबीआई है जो नीचे जाने की कोशिश कर रहा है। अब जो एसबीआई है वो नीचे जाने की कोशिश कर रहा है और आईसीआईसीआई बैंक है वो सस्टेन कर रहा है, ना तो वो ऊपर जा रहा है ना ही वो नीचे जा रहा है। तो यहाँ पर उसका जो कोई हाथ नहीं है banknifty को नीचे ले जाने में। नीचे ले जाने में जो banknifty का हाथ है वो है एसबीआई का। एसबीआई काफ़ी ज़्यादा बेरिश नज़र आ रहा है मुझे, और कोटक महिंद्रा बैंक भी अपने रेजिस्टेंस के आसपास है, जो डे हाई का रेजिस्टेंस है उसके आसपास है। और एक्सिस बैंक भी थोड़ा सा ऊपर से रेजिस्टेंस लिया, आईसीआईसीआई बैंक सस्टेन कर रहा है और एचडीएफसी बैंक भी ऊपर के लेवल पर सस्टेन कर रहा है। इसीलिए हमारा banknifty जो है ऊपर के लेवल पर सस्टेन कर रहा है। और अब देखिए अब क्या हुआ है, अगर ये 5 मिनट का कैंडल इस तरह का क्लोज कर देता है, देखिए मैं आपको banknifty का चार्ट दिखाता हूँ। अब देखिए अब ये अगर 5 मिनट का कैंडल क्लोज कर देता है शूटिंग स्टार टाइप का इसी के आसपास 43,720 के आसपास, तो मैं यहाँ पर तुरंत एग्जिट कर जाऊँगा। चाहे तो मेरा पचास रुपये का लॉस हो, दो सौ रुपये का लॉस हो, मैं बिल्कुल भी वेट नहीं करूँगा और मैं यहाँ पर एग्जिट कर जाऊँगा, क्योंकि यहाँ पर ये कैंडल शूटिंग स्टार बन चुका है और यहाँ पर एक डबल टॉप बन चुका है और ये एक रेड कैंडल मुझे दिख गया तो मैं यहाँ पर एग्जिट कर जाऊँगा, मैं यहाँ पर स्टॉप लॉस का वेट नहीं करूँगा। तो इस तरह से आपको ट्रेड करना है। तो देखिए अभी टू से two ninety nine, two ninety eight और अभी इस कैंडल को क्लोज होने में वन मिनट और बाकी है, तो हम एक मिनट और वेट करते हैं और देखते हैं ये कैंडल किस तरह का क्लोज करता है। अगर ये कैंडल बिल्कुल रेड कैंडल क्लोज कर देता है, डीप रेड कैंडल, तब हम यहाँ पर एग्जिट हो जाएंगे। और अगर ये कैंडल बिल्कुल बुलिश कैंडल ऊपर जा कर के क्लोज करता है, क्योंकि एक मिनट है अभी इस कैंडल को क्लोज होने में, तो ये कैंडल ऊपर भी जा कर के क्लोज कर सकता है। देखिए ये कैंडल मैं फिर से आपको दिखाता हूँ, ये कैंडल अभी एक मिनट और बाकी है, तो ये कैंडल ऊपर जाने की पावर भी रखता है, क्योंकि एक मिनट में कुछ भी हो सकता है। तो अभी जो 40 सेकंड और है, लेकिन अगर ये नीचे क्लोज करता है तो मैं उसी प्राइस पॉइंट पर एग्जिट हो जाऊंगा जो प्राइस रहेगा banknifty या हमारे ऑप्शन का। लेकिन अगर ये बुलिश कर देता है क्लोज, तब मैं इसमें वेट करूंगा। तो देखते हैं कैसा कैंडल क्लोज करता है। ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी मिनट और हैं, ट्वेंटी सेकंड, सॉरी ट्वेंटी सेकंड और हैं, एटीन सेकंड, सेवनटीन सेकंड। और कैंडल जो बन रहा है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो ये कैंडल मुझे क्लोजिंग कहाँ चाहिए इस कैंडल की, अगर वहाँ नहीं मिलता तो मैं एग्जिट हो जाऊँगा। तो मुझे इस कैंडल की जो क्लोजिंग चाहिए वो इस लेवल के ऊपर चाहिए दोस्तों, सेवन फोर्टी, सेवन फोर्टी के ऊपर मुझे इस कैंडल की क्लोजिंग चाहिए, जो कि नहीं मिला दोस्तों। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा सोच रहा हूँ, मैं एग्जिट करने की सोच रहा हूँ और मैं यहाँ पर एग्जिट कर जाऊँगा। पहले मैं एसएल को कैंसिल कर लेता हूँ, नहीं तो हमारा ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं होगा। और मैं यहाँ पर एग्जिट कर जाता हूँ दोनों लॉट, क्योंकि मैं ज़्यादा रिस्क नहीं लूँगा। और देखिए हमारा अभी एग्जिट नहीं हुआ, 301 के प्राइस पर आ चुका है और मैं यहाँ पर एग्जिट मार देता हूँ और हमारा जो ऑर्डर है वो एग्जीक्यूट हो चुका है 301.75। क्योंकि अब क्या हो सकता है यहाँ पर देखिए, मैं आपको banknifty का एक बार चार्ट दिखाता हूँ। अब ये मान लेते हैं ऊपर चला जाए, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, ये ऊपर भी चला जाता है तो, लेकिन यहाँ पर मुझे एक बेरिश नज़र आया। यहाँ पर देखिए ये एक रेजिस्टेंस था, यहाँ पर भी रेजिस्टेंस लिया, तो यहाँ से ये रेजिस्टेंस लेकर के नीचे आ सकता है नो डाउट। और एच डी एफ सी ये सब भी काफ़ी ज़्यादा है बुलिश, मैं मानता हूँ, लेकिन यहाँ से ये जो रेड कैंडल बना मुझे अच्छा नहीं लगा, मैं इसीलिए यहाँ पर एग्जिट कर लिया। मैं एसएल का वेट नहीं किया, क्योंकि अगर एसएल हिट होता तो हमें आज बड़ा लॉस हो जाता। और अभी जो हमारा टोटल लॉस है वो उन्नीस सौ सड़सठ रुपये के आसपास है और अभी का इसका जो प्राइस चल रहा है थ्री टू चल रहा है। अगर ये फिर से ब्रेकआउट करता है तो हम यहाँ पर फिर से ट्रेड लेंगे, हमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर ब्रेकआउट नहीं करता है तो हम आज अब कोई ट्रेड नहीं लेने वाले हैं, क्योंकि आज हमारा तीन ट्रेड हो चुका है। तो अगर मैं ट्रेड लेता हूं तो मिलता हूं, और अगर ट्रेड नहीं लूँगा तो भी आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमने पिछले भी काफ़ी अच्छा प्रॉफिट किया था, तेरह चौदह हज़ार का प्रॉफिट कर लिया था।
और इस वीक जो है हमारा 2000 का लॉस हुआ है एक दिन में, तो हमें कोई दिक्कत नहीं है, हम बिल्कुल ओवरऑल प्रॉफिट में हैं। तो दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, अगर ट्रेड लेता हूं तब तो मिलते हैं, और नहीं अगर ट्रेड लेता हूं तो मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।